हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मैं हूं आप सभी की फूडी होस्ट अमिता और आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक और बहुत ही टेस्टी cookies की रेसिपी शेयर करने वाली हूं, जो कि है nankhatai ki recipe. लेकिन आज इसे हम बनाएंगे गेहूं के आटे के साथ। ये है केसर पिस्ता फ्लेवर nankhatai गेहूं के आटे वाली और इसे हम बनाएंगे बिना ओवन के, लेकिन ओवन का टाइमिंग और टेम्परेचर मैं इसी वीडियो में बता दूंगी, तो पूरा वीडियो आप ध्यान से देखें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के बनाना शुरू करते हैं और सीखते हैं ये आसान सी रेसिपी। यहाँ पे मैंने एक कटोरी के जितना गेहूं का आटा लिया है दोस्तों। उसी कटोरी से नाप के आपको आधा कटोरी के जितना बेसन लेना है और सेम कटोरी के साथ हम एक चौथाई कटोरी के जितना ये सूजी लेंगे। अगर आप स्टैंडर्ड मेजरिंग कप्स यूज़ कर रहे हैं तो वही सेम रेशियो रखिए आप, एक कप के जितना मैदा, आधा कप के जितना बेसन और एक चौथाई कप के जितना सूजी। यहाँ पे एक तिहाई कटोरी के जितना मैंने घी लिया है। अगर आप कप यूज़ कर रहे हैं तो एक तिहाई कप के जितना लें और आधा कटोरी यानी कि आधा कप के जितना पिसी हुई चीनी, नॉर्मल घर की चीनी को मैंने पीस के रखा है। यहाँ पे दोस्तों मैंने पिस्ता दो तरीके से यूज़ किया है, दो चम्मच के जितना एकदम बारीक कटा हुआ, दो चम्मच के जितना थोड़ा सा लंबाई में कतरन में कटा हुआ, बाद में गार्निश करने के लिए। कटोरी में आप जो देख रहे हैं ये दो चम्मच के जितना गुनगुना दूध है, जिसमें मैंने दस से पंद्रह स्ट्रैंड्स केसर के डाल दिए थे, क्योंकि हम पिस्ता केसर फ्लेवर वाली nankhatai बना रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने केसर को इस तरीके से दूध में भिगो के ले लिया है। साथ ही में एक टीस्पून यानी कि एक छोटा चम्मच के जितना हरी हरी इलायची का पाउडर था वो फ्लेवर करने के लिए। जो एक तिहाई कटोरी के जितना हमारा घी था, मैं आपको नाप के दिखा दे रही हूँ। अगर हम चम्मच, जिस चम्मच से हम नॉर्मल खाना खाते हैं इससे नाप के लेंगे तो चार से पाँच चम्मच के जितना घी रहेगा। ये घी आपको दोस्तों पिघले हुए फॉर्म में नहीं लेना है, थोड़ा सा जमा होना चाहिए, जैसे वीडियो में आपको दिख रहा है। अगर गर्मियाँ हैं तो आप फ्रिज में थोड़ी देर के लिए रख दें ताकि इस तरीके से जम जाए। आधा कटोरी के जितना पिसी हुई चीनी मैंने डाल दी, एकदम परफेक्ट मीठा इसमें आता है। अगर आप बहुत ज़्यादा मीठा खाते हैं तो चीनी की क्वांटिटी अपने हिसाब से थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं, बाकी जितनी मैंने डाली उसमें बिल्कुल परफेक्ट मीठा बनता है। अब अच्छे से आपको चम्मच से ही फेंटना है जब तक कि जो हमारा घी है थोड़ा सा और ज़्यादा वाइट ना हो जाए, एकदम लाइट फ्लफ़ी हो जाना चाहिए। हाथ से फेंटने में दोस्तों इसको करीबन सात से आठ मिनट लगते हैं। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर है तो आप उससे तीन से चार मिनट में अच्छे से फेंट सकते हैं। ये प्रोसेस इंपॉर्टेंट है, आप जितने अच्छे से इसे फेंटोगे आपकी nankhatai उतनी अच्छी बनेगी। ये देखिए मैंने इसे इतना फेंटा है कि एकदम वाइट जो आ, हमारे पास फेस क्रीम होती है ना घर पे, बिल्कुल वो कंसिस्टेंसी हो गई, एकदम लाइट हो गया है। चीनी और घी आपस में अच्छे से मिल चुका है। अगर आप यही प्रोसेस पिघले हुए घी के साथ करोगे तो ऐसा टेक्सचर नहीं आएगा, फिर आपकी nankhatai भी एकदम फैली फैली सी, जैसे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं कि हमारी nankhatai या हमारे biscuit एकदम से फैल गए, तो वो प्रॉब्लम आएगी। तो ये चीज़ ध्यान में रखें। अब इसके ऊपर मैंने छन्नी रख दी, सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स इसमें हम छान लेंगे। तो ये गया हमारा गेहूं का आटा। आप चाहे तो मैदे के साथ भी बना सकते हैं। एक कप के जितना यानी कि एक कटोरी के जितना नाप के लिया था, आधा कटोरी के जितना बेसन और एक चौथाई कटोरी के जितना ये सूजी गया।
आधा चम्मच यानी कि हाफ़ टी स्पून के जितना बेकिंग पाउडर और हाफ़ टी स्पून के ही जितना आपको बेकिंग सोडा लेना है। ये प्रपोर्शन बिल्कुल सही काम करता है नान खटाई के लिए। मैंने इतनी बार ट्राई किया है कि बिल्कुल परफेक्ट बनती है। अगर आप सेम रेसिपी सारे स्टेप्स के साथ फॉलो करोगे ना तो बिल्कुल प्रॉब्लम होनी ही नहीं है, आपकी भी नान खटाई बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। जैसे कि जब मैंने फ़र्स्ट टाइम एकदम जो सिंपल वाली नान खटाई होती है उसको आप लोगों ने बहुत पसंद किया था। जब मैंने शेयर किया था तो बहुत सारे दोस्तों का ये था कि ये बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि घर पे बनी हुई है। तो मैं उसको एक तरीके से कॉम्प्लीमेंट की तरह लेती हूँ कि आपको इतना अच्छा लग रहा है कि आपको विश्वास ही नहीं हो रहा है कि वो घर की है। तो आप एक बार ये रेसिपी बनाओगे ना तो आपके घर पे भी बिल्कुल मार्केट वाली चीज़ें बनेंगी। अब यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया जो एकदम बारीक कटा हुआ पिस्ता था वो और साथ में हरी इलायची का पाउडर। हरी इलायची मन करे तो ऐड कर दें, मुझे तो उसका फ्लेवर पसंद है तो मैंने ऐड कर दिया। बाकी जो हम केसर से फ्लेवर देंगे अगर आप हरी इलायची नहीं पसंद करते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं, बाकी मुझे तो अच्छा लगता है। सारी चीज़ों को अच्छे से हल्के हाथ से मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा भारी हाथ से काम ना करें, नहीं तो जितना भी हमने घी और चीनी को फेंटा है ना, जितनी हवा भरी है वो निकल जाएगी। ये भी आपको डो ना एकदम लाइट सा दिख रहा होगा, फूला फूला दिख रहा होगा, वो उसी वजह से है। अब ये जो दो चम्मच दूध में मैंने केसर डाला था, पूरा नहीं डालेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा ही डालेंगे। तो मैंने जो खाने वाली स्टील की चम्मच होती है, सबसे छोटा साइज़ मैंने लिया, उसमें से मैंने दो से तीन चम्मच डाल दिया। बहुत ज़्यादा ना डालें, हमारा डो बिल्कुल भी गीला नहीं होना चाहिए। वापस से चम्मच से ही मिक्स करेंगे। ये देखिए एकदम अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हमें थोड़ा सा हाथ से काम करना पड़ेगा। मैं बहुत ही हल्के हाथ से काम कर रही हूँ। यही इस पूरी रेसिपी का की मोमेंट है कि आपको सारी चीज़ें बहुत ही हल्के हाथ से लाइट हैंडेड करना है और जो हमने घी फेंटा है वो स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है एकदम परफेक्ट nankhatai बनाने के लिए। अभी डो थोड़ा सॉफ्ट हो गया है, इसको मैं फ्रिज में रख दूंगी ताकि इस पर काम किया जा सके। मैंने फ्रिज में उसे रख दिया करीबन आधे घंटे के लिए। अगर आपका फ्रिज थोड़ा सा देर में ठंडा करता है, देर में सेट करता है, तो आप थोड़ी और देर के लिए रख सकते हैं। मैंने डीप फ्रीज़र में नहीं रखा है, रेफ्रिजरेट किया है बस। अब यहाँ पे मैंने कुकर ले लिया, इसमें पलट के मैंने इस तरीके से कटोरी रख दी। अगर आपके पास स्टील के स्टैंड है तो वो भी रख सकते हैं। अगर कुकर में बना रहे हैं तो रबर और उसका ढक्कन हटा दें और उसको अच्छे से प्रीहीट करें कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए, क्योंकि हम गैस पे बेक कर रहे हैं। जैसे मैंने कुकर में किया, आप कोई गहरी कढ़ाई भी ले सकते हैं या गहरा भगोना भी ले सकते हैं, उसमें भी बेक कर सकते हैं। नीचे नमक वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आप में से बहुत सारे दोस्तों ने बोला था कि कभी-कभी उनको biscuit में नमक का टेस्ट आता है, तो इसलिए मैंने बिना नमक के ही बेक करना बताया है। आराम से बेक हो जाता है, बस आपको एकदम धीमी आंच पे बेक करना है। यहाँ पे मैं उसके लिए एक प्लेट तैयार कर ले रही हूँ, स्टील की प्लेट है, मैं अधिकतर इसी में बेक करती हूँ। नीचे थोड़ा सा घी या फिर आप ऑयल लगा सकते हैं, ऊपर से थोड़ा सा बटर पेपर लगाएं। मैंने घर पे ही जुगाड़ से किस तरीके से बटर पेपर तैयार करें अपने कराची biscuit वाली रेसिपी में सिखाया था बहुत डिटेल में। अगर आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही आपको उसका लिंक मिल जाएगा।
या फिर ऊपर आई बटन में भी जो लिंक रिफ्लेक्ट हो रहा है आप वो भी जाके चेक कर सकते हैं। कराची biscuit भी बहुत ही tasty biscuit की रेसिपी है, मैंने वो भी घी और आटे के साथ ही बताया है। पेपर रखने के बाद थोड़ा सा घी या फिर ऑयल आप ऊपर से भी ग्रीस कर लें। मैंने सेम वे में पैन के सॉरी अवन के लिए भी ट्रे तैयार कर ली है। तो ये आधे घंटे के बाद मैंने डो निकाल लिया, एकदम अच्छे से सेट हो गया। मतलब सेट होने का मतलब ये है कि थोड़ा सा थोड़ा सा सेमी हार्ड हो जाए कि हम इस पर काम कर पाएँ। एकदम से जैसे हमने उसको फेंटा था ना जब घी और चीनी को, तो थोड़ा सा मतलब लूज़ हो जाता है घी, तो उस वजह से डो एकदम ढीला ढीला सा लगता है। थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देंगे तो काम करने लायक सेट हो जाएगा। इस तरीके के प्लास्टिक के स्पून हमें किसी भी आ, मतलब कंटेनर में मिल जाते हैं, प्लास्टिक के कंटेनर में मार्केट में ईज़िली। तो आप इससे नाप के सारे के सारे डो के गोले निकाल लें। इससे क्या होगा ना, आपके biscuit सेम साइज़ के बनेंगे और सेम टाइम लेंगे बेक होने के लिए। ऐसा नहीं होगा कि कोई ज़्यादा लाल हो गए या कोई कम, मतलब किसी पे कम कलर आया है किसी पे ज़्यादा कलर आया, ऐसा नहीं, इवनली बेक होंगे। फिर निकालने के बाद ऐसे गोल करके रख लें। अगर आप ये डो पहले से बना के रखना चाहते हैं तो आप ये डो हफ्ते भर चला सकते हैं। फ्रिज में ऐसे गोले बना के रख दें, जब भी बेक करना हो उस दिन निकाल के बेक कर लें, इतना आसान है। तो ये कुकी डो बना के पहले भी रखा जा सकता है। इसे गोल कर लें, इसमें क्रैक्स नहीं होने चाहिए। सेम वे में हम बाकी के सारे तैयार कर लेंगे और इसे गोल ही बनाना है, इसे चपटा नहीं करना है। एक और सवाल था मेरे प्रीवियस नान खटाई के वीडियो में, लोग बोल रहे थे कि आपने तो गोल बनाया था, आपका थोड़ा सा फ्लैट कैसे हो गया। दोस्तों जब भी चीज़ बेक होती है ना, मतलब जब भी आ, हम biscuit बेक करते हैं, नान खटाई के अंदर घी है, तो जब वो बेक होगा तो गर्मी से थोड़ा सा वो मतलब घी नॉर्मल जब होगा तो आपका नान खटाई थोड़ा सा अपने आप ही फ्लैट हो जाएगा। तो इसीलिए गोल रखना, एकदम biscuit की तरह फ्लैट कर दोगे तो और ज़्यादा फैल जाएगा। तो एकदम लड्डू की तरीके से मैंने बनाया। जो केसर वाला दूध था ना दोस्तों, मैंने उसमें डिप किया। इस तरीके से ना बड़े आसानी से ऊपर पिस्ता चिपक जाता है। तो जैसे गोल लड्डू के ऊपर डालने में आसपास गिरता ज़्यादा है, ऊपर कम चिपकता है। थोड़ा सा केसर वाला दूध लगाएं और पिस्ता वाले कटोरी में डिप करेंगे ना तो आपके लड्डू के ऊपर, मतलब नान खटाई के दो के लड्डू के ऊपर इस तरीके से पिस्ता बहुत अच्छे से चिपक जाएगा। आपको एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं करना पड़ेगा। थोड़ी सी दूरी पे रखें। तो अगर अवन में प्री मतलब बेक करना चाहते हैं तो इन प्री हीटेड अवन, उसको भी 10 मिनट के लिए आप प्री हीट कर लें 180 डिग्री पे, उसमें भी आपको 15 मिनट लगेंगे। बाकी जो गैस पे है उस पर थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने रख दिया और अब गैस की फ्लेम को एकदम कर देना है धीमा। जब प्री हीट कर रहे हैं तो उस टाइम पे आप आंच को तेज़ करें, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब बेक कर रहे हैं तो एकदम धीमी आंच होनी चाहिए, क्योंकि हमने नीचे नमक वगैरह कुछ भी नहीं डाला है ताकि वो जले नहीं। तो गैस पे दोस्तों 20 मिनट लगे थे, अवन में 15 मिनट लगता है। जिस साइज़ के मैंने इस बार नान खटाई बनाए थे, अगर आप थोड़े से बड़े साइज़ के बना रहे हैं, क्योंकि साइज़ पे भी डिपेंड करता है कितना टाइम लगेगा, लेकिन इतना मान के चलिए कि 12 मिनट के ऊपर ही लगेगा। तो आप एक बार 12 मिनट के बाद चेक भी कर सकते हैं, आप जिस भी साइज़ के नान खटाई बना रहे हैं। अगर मेरे मतलब मैं जिस साइज़ का बना रही हूँ उस साइज़ के बना रहे हैं तो आपको अवन में 15 मिनट लगेगा, गैस पे आपको 20 मिनट लग सकता है। एक बार आप 12-15 मिनट के बाद चेक कर लें।
ये देखिए कितने आराम से निकल आ रहे हैं। तो इस तरीके से स्टील की प्लेट या फिर बेकिंग ट्रे तैयार करने का ये फ़ायदा होता है कि बेक होने के बाद निकालने में बड़ी आसानी होती है। पीछे से भी आप टेक्सचर देख सकते हो। गैस वाले में मतलब जो गैस पे आप बेक कर रहे हो उसमें नीचे से ज़्यादा अच्छा कलर आता है, अवन वाले में ऊपर से थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा, मतलब ऊपर नीचे दोनों ही साइड से अच्छा कलर आता है क्योंकि अवन में इवन बेकिंग होती है। बाकी ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको दिखा दे रही हूँ। ये देखिए देखने में बिल्कुल मार्केट स्टाइल लग रहे हैं और सबसे बड़ी बात इस बार थोड़ा सा हमने हेल्थ को देखते हुए, हालांकि घी गया है बट फिर भी हमने मैदे को रिप्लेस करके गेहूं के साथ थोड़ा सा तो हेल्दी बनाया ही है। बाकी अगर आपको मैदे वाली रेसिपी देखनी है तो उसका भी लिंक जो ऊपर रिफ्लेक्ट हो रहा होगा, आप मैदे वाली प्लेन nankhatai ki recipe देख सकते हैं। उसको मैंने केसर के साथ फ्लेवर नहीं किया था, वो सिंपल प्लेन वाली क्लासिक nankhatai ki recipe थी, वो भी बहुत अच्छी है, आप वो भी चेक कर सकते हैं। उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये देखिए कितने अच्छे क्रैक्स आए हैं। एक अच्छी नान खटाई की यही मतलब यही निशानी होती है कि उस पर ऊपर इस तरीके से क्रैक्स बहुत अच्छे आते हैं। तो हमने एकदम गोल लड्डू जैसा बनाया था। देखिए बेक होने के बाद थोड़े से फ्लैट हो जाएंगे ये इस तरीके से। अगर आप पहले ही फ्लैट कर दोगे, मतलब पहले ही biscuit की तरह चपटा करके बेक करोगे तो वो ये और ज़्यादा फैल जाएंगे घी की वजह से। एकदम परफेक्ट शेप आता है, एक गुंबदनुमा शेप आता है जब हम इसके लड्डू बना के इसको बेक करते हैं। तो दोस्तों अगर आज की रेसिपी अच्छी लगी हो, इसी तरीके की रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बगल में जो एक छोटू सा घंटी जैसा साइन दिख रहा है उसको भी याद से दबा दीजिएगा। उससे क्या होगा ना कि जब भी मैं कोई नई वीडियोस अपलोड करूँगी उनके नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलेंगे, आपसे मिस नहीं होंगे, आपको पता चल जाएगा कि एक नया वीडियो आ गया है, चलिए देख लें। और साथ ही साथ अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें ताकि आप ही जैसे और दोस्तों तक इस तरीके की आसान सी घरेलू रेसिपीज़ पहुँचे जो कि बिल्कुल मार्केट वाली चीज़ आप घर पे बना सकते हो। मैं मिलती हूँ इसी तरीके की एक और नई रेसिपी के साथ। Till then take care, bye and keep cooking.